सद्गुरु भगवान कीजै स्वामिजी महराज कीजै शिवोहं ओम ब्रह्मानन्दं परमसुकदं केवलं ज्ञानमुतिं द्वन्दातितं गगनसद्रसं तत्वमस्यादिलक्षं एकं नित्यं विमलमचिलं सर्वधी साक्षिवुतं सद्गुरु भगवान कीजै शिवोहं आज का जो श्लोक है वो श्लोक जो है गीता के अध्याय दोका और उन्चालीस वा श्लोक है थार्टिनाइब इस श्लोक में भगवान कहते हैं अर्जुन से कि ए शांते अभिहिता सांखे बुधिर योगे त्विमाम शुनूं बुधिया युक्तो यथा पार्थ कर्म बंधम प्रहास्यसी इस शांते अभिहिता सांखे बुधि योगे तु इमाम शुनूं बुधिया युक्तह यथा पार्थ कर्म बंधम प्रहास्यसी ये शां यनि यहाँ ते यनि ते ले लिए अभिहिता यनि कही गई या अच्छा ज्ञान योग के विशय में तु यनि अभ तु इमाम यनि इसको सुनूं ये शांते अभिहिता सांखे ये तेरे लिए जो ज्ञान योग के विशय में कही गई है बुधियोग योगे तु इमाम शुनूं अब तु इसको जो है बुधियोग से के हिसाब से सुनूं बुधिया युक्त यथा पार्था यदि यह बुधि से युक्त हो कर तु अगर पार्थ इस प्रकार से जो अगर तो है पार्थ इस बुद्धी से बुद्ध है नि बुद्धी से युक्ता है यानि युक्तुगा यथा यानि जिस पार्थ यानि है पार्थ कर्मबंधम, कर्मों के बंधम, प्रहास यजी यानि भली भाती त्याग देगा यह बात हम यहीं से शुरू करेंगे पार्थ का हमने पहले आपको बताया है कि जो परमात्मा को जानने के लिए और इस संसार की माया के पार जाने के अर्थ में जीवन जीता है वो पार्थ होता है पार्थ का मतला होता है जिग्यासू पार्थ मतला प्रथा पुत्र नहीं है वो प्रथा पुत्र तो उन लोगों के लिए है जो लोग केवल शब्द का ही चारा भूसा चबाते रहते और अंतता है शब्द का चारा भूसा चबाते चबाते और गधे की तरह मर जाते हैं इस स्लोक में कर्म का बंधन काटने के लिए हैं, कर्म योग के विशय में और बुर्धी योग का बंधन करने की भगवान की पस्ताव नहा हैं, यहां से वो बुद्धी योग का बंधन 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 क ज्ञान योग के विशे में कही गई और अब तू इसको कर्म योग के विशे में सुन जिस बुद्धी से युक्त हुआ तू कर्मों के बंधन को भली भाती त्याग देगा यानि सर्वता नस्ट कर ढालेगा अरजुन को ज्ञान के विशे में ज्ञान से कैसे परमात्मा को पाया जाता है ज्ञान से परमात्मा से कैसे जुडा जाता है और माया से कैसे टूटा जाता है माया से मोक्ष कैसे होता है मोक्ष नहीं छूटना कैसे होता है ये समझाते आ रहे हैं तुम भी अभी अज्ञान से जुड़े हो इसी कारण से तुम लोग जीव हो जिस दिन तुम ज्ञान से जुड़ जाओगे और वैसे उसी दिन अज्ञान वैसे ही गायब हो जाएगा जैसे गधे के सिर पे से सींग गायब हो जाते हैं किसी व्यक्ति को मूर्खता पूर्वक अगर ये ब्रहांती हो जाए कि गदे के सिर्वें सींग होते हैं फिर उसको गदे दिखाया जाए तो गदे एक दो तीन नहीं सेंवरों गदे दिखाया जाए और येसे गदे दिखा जाएं, तरह तरह के नसल के गदे दिखा जाएं, तो वो कह देगा, हाँ बास सही है, गदे के सिर्पे सिंग नहीं होते हैं, जैसे प्रकाश के होने पर अंधकार नहीं हो सकता, प्रकाश का मतलब है अंधकार का अभाव, और अंधकार का मतलब है प्रक और गति के अभाव का मतलब है जड़ता हूं। ऐसी बुद्धे के अभाव का मतलब है मूर्खता ऐसे ही ग्यान का अभाव का मतलब है जीवभाव। जब ग्यान मुझे बहुत हासी आती है कि संसारी जो लोग होते हैं वो ग्यान किसको कहते हैं जो बहुत सारी कितावें लिखता है कितावें पड़ा हुआ होता है और बड़ा PSD और DSC होता है उसको कहते हैं कि अगर या ग्यानी है बड़े ग्यानी है या कोई कोई ग्रंथ या कर लेता है पूरा का पूरा हाफिज हो जाता है के ते बड़ा ज्यानी है तो तरटन तो जाता है उसको संसार के लोग ज्यानी कहते है बहुत हसी आती है मुझे संसारी लोगों की परिवाश ज्यान की परिवाश पर ज्यान कोई शब्द है क्या ज्यान कोई अन्भव है क्या अरे ज्यान तो अवस्था है जहां सारे अन्भवों से अतीत हो जाता है बिक्ति तो यदि आपको ज्यान हो जाए यानि आप जाग गए आपको परमात्मा का बोध हो गया और आप किस प्रकार से कर्म गप्पे है उसकी बात हो रही है यहाँ पर या आप किस प्रकार से कर्म करें कि आपको ग्यान में मदद मिद जाए तो जैसे व्यक्ति अपने करतापने से अलग हट जाता है अलग हो जाता है तो ऐसा नहीं है कि वो कर्मों का त्याक कर देता है कि कर्मी नहीं करता ऐसा नहीं कि कोई बेती ग्यानी हो गया परमातमतत्यों को प्राप्त कर लिया परमंस हो गया तो वो भोजनी नहीं करेगा पत्थर खाने लग जाएगा या खाय गई नहीं ऐसा नहीं कि कोई ग्यानी हो गया तो सीरी से नहीं उत्रेगा जट पे से पुच जाएगा ऐसा नहीं कि ज्यानी हो गया तो पागल हो जाएगा ऐसा नहीं कि ज्यानी हो गया तो सोएगा नहीं मींद्रा नहीं आएगी ऐसा नहीं कि ज्यानी हो गया है तो जो है गुन-गुन आएगा नहीं ज्यानी हो गया है तो भारतलाप नहीं करेगा ज्यानी हो गया है तो हसेगा नहीं, ज्यानी हो गया है तो अदम सुन्न मुन्न उदास बैठा रहेगा, ऐसा नहीं है, ये तो आप लोगों की बहुत बड़ी ब्रहांती है, ज्यानी होने पर भी क्रियाएं होती है, क्रियाएं करना बहुत आवश्यव हो जाता है, हर आदमी को ग्यानी सांस लेता है आप भी सांस लेते हो ग्यानी का भोजन पस्ता है आपका भी भोजन पस्ता है लेकिन बस थोड़ा सा फर्क हो जाता है कि बहुत पहले जो अज्ञान अवस्था में जो करता पने में जी रहा था वो मजबूर होकर करता पना उसको भोगता पने में उतार देता था करता पने में जीता था तो करता पना होने से भोगता पने में भी चला जाता था लेकिन अब ग्यान के बाद वह अकरता है अभोगता है और सच्मुच जीने का जो आनंद है वो तो ग्यान के बाद ही आता है अग्यानी आदमी तो जीता है लेकिन मरमर के जीता है और ग्यानी आदमी जीता है तो छण छण में जीवन का आनंद लेता है एक कोई शेयर है जिसमें कहते हैं न कि जिन्दा दिल जीते हैं और मुर्दा दिल भी का खाग जिया करते हैं ऐसा कोई शेर है तो ग्यानी वास्ता में जिन्दा दिल होता है अज्यानी तो मुर्दे के समाने बाबा जिसे मुर्दे के हाथ पर अकड़ जाते हैं तो हाथ अकड़ता है तो हाथ सीधा हो जाता है पेरा करता है तो परसिता हो जाता है ऐसे जैसे किसी पाइप में पानी चलता है तो पानी से पाइप फिलता है ऐसे ही जो अज्यानी है वो तो प्रकरती के वशी भूत होकर मूर्चित अवस्था में जैसे पत्ता तूड़ जाता है हवा उसको उड़ाती रहती है ऐसी उसका जीवन जो है प्रकर्ति के प्रभाव में होता है चलता है जैसा भी चलता जाता है और वो सोचता है कि मैं जा रहा हूं उसको बड़ी भ्रांती हो जाती है कि मैं जा रहा हूं मैं कर्म कर रहा हूं ग्यान और कर्म का जो संबंद है भगवान इस इस लोग के माध्यम से और इसके आगे बता रहें अर्जुन को कि ग्यान और कर्म का क्या संबंद है तो जो है पंडित लोग विद्वान लोग जो होते हैं वो लोग तो भूल जाते हैं कि ग्यान और कर्म का क्या सम्मन्द है या तो वो बातें ठोकने लग जाते हैं और या पर कर्म करने में भड़ जाते हैं तो ग्यान योग जो है ग्यान योग दोनों को बिल्कुल अलग-अलग धारा नहीं मानता ये पंडित लोग तो ग्यान और कर्म को दो अलग-अलग पद्धती, दो अलग-अलग धारा मानते हैं, लेकिन ग्यान हो जाने के बाद ग्यानी इन दोनों को अलग-अलग धारा नहीं मानता। ज्ञान और कर्म बेटा एक दूसरे के संबूर के हैं ज्ञान और कर्म एक दूसरे के सायक हैं ज्ञान और कर्म एक दूसरे के कम्प्लिमेंट हैं सिक्के के दो पहलू हैं ज्ञान होने के बाद जो कर्म होते हैं वो बास्तव में होते हुए भी नहीं होते हैं उनका जो है आट अपने आप होते हैं। कर्म करने नहीं पढ़तें। अपने आप होतें। जैसे जीवन की आवश्यक्त होती हैं वैसे खुद बखुद कर्म होने लग जाते। ज्यानी को कभी भी प्राणायाम करने की जरुवत नहीं होती. ज्यानी के प्राणों का नियमन और्टोमेटिक होता है. जरुवत पढ़ती है तब छोटी स्वास, जरुवत पढ़ती है तब लंबी स्वास, जरुवत पढ़ती है तब गुंभक, जरुवत पढ़ती है तब रेचक, आप ज्यान में खड़े हो जाई है, आपको प्राणायाम करने की जरुवत नहीं है. आपको आटोमेटिकली आपक जो स्वास है वो अपने आप आपकी लंबी और दिमी हो जाती है इसलिए ग्यानी लोग ज़्यादा समय तक जीते हैं क्योंकि वो स्वास बहुत दीरे लेते हैं मैं तो आप के लिए जल बोल रहा हूँ तो मुझे तो स्वास जल दी अभी लेना पड़ रही है क्योंकि मैं बोल रहा हूँ आपके लिए कभी-कभी ज्यानी तो बोलते भी नहीं किसी से तो जो प्राणों का जो नियमन है वो आपको करना नहीं पड़ता और एक दूसरी बात हम आपको बताएं मेरे सद्गुरु भगवान के आश्रम में एक साधू पढ़ा रहें और वो साधू जो है उनकी आदत थी कि सुबह पोने पांच बजे उठकर और घूमने जाते थे दो-तीन किलोमीटर, चार किलोमीटर, पांच किलोमीटर वो घूम कर आते थे और साइंकाल भी भोजन के उपरा अंतवू घूमने जाते थे संसारिक द्रश्टी से तो वो लोग कहेंगे वाई तो बहुत अच्छे आदधी गुरु महराज को उन्होंने कुटिया का धर्वाजा बजा के एक दिन पोने पांच बजे जगाया गुरु महराज कहीं बैठे हैं थे अपने स्वरूप में इस्तिधो कर गुरु महराज ने काई कौन है सुबे उनको अधिकतर हम अपने सद्गुरु को कभी भी धर्वाजा नहीं बजाते थे जब सद्गुरु का की करपा होती थे उन्हों स्वयम बहार आते तो हम सब चोग गए कि कौन मजा है, तो देखे तो साधू, अब साधू को कौन टोक है, हम लोग तो जो है वो उस्यमें कच्छे थे, गुरु महारा आए तो उन्हें का क्यों क्या बात हुए, उन्हें का चलो घूमने चलो क्राप, पैठे हो यहां कुटिया में, तो बोले सद भगवान ने बहुत बिनम्रता पूर्वक कहा कि हम इतना भोजन करते ही नहीं है कि हमको घूम घूम के पचाना पड़े हैं, संसार के लोग सुबह उठ जाते हैं, सेर करने को जाते हैं, भाग बगीचे में जाते हैं, वहां प्राणा या मासन बगारा करते हैं, और एक्सरस करते हैं, ज्ञानी को ये कुछ करने की आवर्श्चक्ता नहीं है। उसके सरीर का इतना ओटोमाइज़ेशन हो जाता है, कि ज्ञानी ज्यादा खा नहीं सकता, ज्यादा बोल नहीं सकता, जरूआस से ज्यादा उसको चलना नहीं है, भालतु जैसे लोगों को देखो जब औ पैटे नहीं रह सकते गूम रहे। ज्यानी एक कदम भी व्यर्थ में नहीं चलता हूँ। आशा है आप समझ रहे होंगे कि क्यान के बाद जो कर्म होते हैं वो कर्मों का अपने को नियमन नहीं करना पड़ता है। है ना तो भगवान ने कहा कि आप घुमयाओ भई अगर आपको होजन पचाना है तो आप घुमयाओ। और मैं भी अपने बारे में बताओं कि मैंने भी जीवन में कभी कि ना तो मैं जीम गया हूँ जैसे लोग जीम जाते हैं ना मैंने एकसेसाई दन बेठक कुछ किया है। मैं तो ऐसाई सहज जन्म हुआ है सहज परमात्मा की और चला हूँ सहज उसको प्राप्त किया और सहज जीता हूँ। तो ग्यानी सहज ही जीता है। अब ग्यान और कर्म में ग्यान जो है वो कर्म का नियमक है, कंट्रोलिंग एथर्टी है। कर्म से ग्यान का नियमन नहीं होता, बलकि ग्यान से कर्म का नियमन होता है। तो ज्ञानी जिस समता में ठहरा होता है उसी समता को यहां सांख्य सब्द से प्रयोग में लाया जाता है। इस स्लोग में सांख्य सब्द का जो प्रयोग किया गया है वो ज्ञान के और समता के अर्थ में किया गया है। अब ज्ञान और बुध्धी जो है इसका ठहर जाने का आर्थ है कि ज्ञान होने पर बुध्धी से आव्यक्ति हट कर जीने लग जाता है। बुध्धी तो अज्ञानी में होती है ज्ञानी में बुध्धी नहीं बलकि प्रवुध्धी होती है ज्ञानी में प्रज्ञा होती है। अब बात जब चल रही है तो प्रज्ञा भी समझ लो कि प्रज्ञा क्या है। जैसे सूरी के उदे होने पर प्रज्ञा होता है। reflection है ज्ञान का प्रकाश है the stability of mind by enlightenment ये प्रज्या है अब ज्ञान और कर्म का जो संबंद है वो भगवान अर्जुन को बता रहे हैं क्या बता रहे हैं भगवान कहते हैं कि कर्म को कैसे योग बनाया जाए योग शब्द के साथ भी हमारे विश्व के लोगों ने बहुत अन्याय किया है उन्होंने योग को एक तो योगा कर दिया योग योगा भोग भोगा रोग रोगा लोग लोगा हसी आती है योग का मतलब प्राणायाम आसन समाधी यम यम मैं करम तोड़ के बोल रहा हूँ या योग का मतलब शट कर्म नहीं है नेती दोती बश्टी बश्टी बज़ोली खपाल भाती कुण्यन ये योग का मतलब नहीं है योग का मतलब है परमात्मा से तुम तूट गए हो और माया ने तुम्हारा किडनेपिंग कर लिया है अपहरन कर लिया है तुम दुबारा परमात्मा से जुड़ जाओ इसको योग बोलते है योग का आर्थ बहुत ब्यापक है तो यहाँ पर बुद्धी योग का सब्द का जो प्रयोग किया है वो इसलिए किया है कि बुद्धी शब्द को तुम जानते हो और तुम बुद्धी कहने पर तुम समझ जाओगे तो तुम परमात्मा से कर्म के माध्यम से कैसे जुड़ो इसको कर्म योग कहते हैं कर्म किस प्रकार के करें, किस विधी विधान से करें, किस धंग से करें, कि कर्म हमें माया में ना बांद कर, बंधन कारी ना होकर, मुक्ति दाता हो जाएं। कर्म में हम इस तरह उत्रें, कि कर्म हमारी मुक्ति में सहायक हो जाएं। कर्म हमारे लिए स्वतह मुक्ति का मार्ग खोल दें। ऐसे मैं आपको छुटा सा उधारान दूँ, आपके घर में कोई भोजन अच्छा बन रहा हो, खीर बनी या कुछ अच्छी चीज बनी। अब एक व्यक्ति ऐसा होता है, जो कतोरी पर कतोरी खीर पीए जा रहा है, उसको चिंता लिये के घर में बाकी के पाँच लोग क्या खाएंगे। और एक व्यक्ति ऐसा होता है कि जो हिसाफ से एक कटोरी उसके हिस्से की खीर खाके और शांती से दूसरा भोजन गर के पेट भर के बैठ जाता है तो जो व्यक्ति एक कटोरी खीर खाके बैठ जाएगा और जादा नहीं खाएगा उसको कहते हैं कि उसने युक्त धंग से भोजन किया है और जो आजमी ज़्यादा खीर खा गया अब पेट फूल गया उसका खा पी के अब चुरन चटनी रात में ढून रहा है पेट में दर्द हो रहा है या सुबह उसको अपच हो गया खट्टी डख्रार रही है तो कर्म जो है छोटे से छोटा भी कर्म होता है उसको अज्यानी बड़े बेका धंग से करके अपने लिए मुसीवत का कारण पैदा कर लेता है और ज्यानी बड़े से बड़ा भी कर्म होता है तो इस धंग से करता है कि वो कर्म उसको अशान्त नहीं करता कर्म की सबसे बड़ी पहचान है कि जो कर्म आपको अशानती में डाले या पश्यताप में डाले या गलानी लाए वो कर्म आपके लिए बंधन कारी है जो सहज में हो जाए जिससे सांप अपनी जो कैंचुली है वो सहज छोड़ देता है साप अपनी कैंचुली को सहच छोड़ देता है उसको छोड़ने में तकलीफ नहीं होती ऐसे जो कर्म आपको आराम से हो जाएं और आपकी माया की गांट खोलने में मदद करें आपको मुक्तिदाता हो जाएं वो सबास्तर में देखा जाएं न वो जो है कर्म है वही कर्म योग की स्रणी में आ सकते हैं लेकिन वो तुम कर नहीं पाओगे राम चरित मानस में लिखा है कि जड़ चेतनी ग्रंती पड़ गई यदपी मिर्था छूटा तकट नहीं मतलब जो है जूटी है वो लेकिन उसकी छूटने में बड़ी कटनाई होती है और जैसे जैसे तुम कॉसिस करते हो वैसे वैसे वो ग्रंती इतनी कड़क होती है जैसे कोई वहे लिया जाल फेलाता है फंदा डालता है और कोई खरगोशित्यादी जानबर उस फंदे में उसका पैर फस जाता है सेहा लोमड़ी किसी का वो जितना जितना चट पटाती है और फंदा कड़क होता जाता है लेकिन क्यों? कि तुम्हारा छटबटाना, तुम्हारी अशान्ति, तुम्हारे घवडाहट यही तो तुम्हारा अज्ञान ही तो तुम्हें और और ज्यादा जन्मों में भटका रहा है सद्गुरू तुम्हें समझाते है मुझे बुद्ध का समरन आ गया यहाँ भगवान बुद्ध ने कहां तथागत तथागत का मतल़ जैसा हो रहा है उसको गुजर जाने दो उससे लड़ो मत शान्त हो जाओ जो भी आएगा तुम्हारे अंदर से गुजर जाएगा जैसे कल बताये था आकाश में वरिशा होती है ग्रीश मिर्तु की गर्मी तप्तवी लूला पड़ चलती है ठंड की बयार आती है वर्फ जम जाता है पत्ते जम जाते है आकाश कभी नहीं जमता है तो जो गुजर जाएए उसको गुजर जाने दो तुमारे अंदर वो खरोच पैदा नहीं कर पाएगा यदि सद्गुरु का तुमारे पास साथ हो तो वो ही तुमारी इस गाट को खोलने में मदद कर सकते है फिर रामचरित मानस की बात आती है कि जो बिरंची संकरसम होई विन गुरु भवनिती की तरह की कोई अगर जो ब्रह्मा की समान भी और शंकर के समान भी समर्थ वाम हो तो वो व्यक्ति कभी संसार सागर को तर नहीं सकता जब तक जब तक जो है ब्रह्मा अगर ब्रह्मा के समान भी अगर कोई हो जाए तो संसार सागर को करना संभव नहीं है कब तक नहीं करना संभव है जब तक कोई सजगुरु तुम्हें उस संसार सागर से पार ले जाने के लिए तुम्हें तुम्हारी मदद नहीं करें तब तक तो यह जो इश्लोक है इश्लोक कह रहा है कि कर्म योग कर्म को कैसे योग बनाया जाए है हम कर्म को योग नहीं बनाते हैं हम कर्म भोग भोगते हैं हम कर्म योग नहीं जानते हम कर्मों से मुक्त होने का मार्ग नहीं जानते कर्मों से मुक्त होने का मार्ग हमें सद्गुरु ही बता सकते हैं और उनका बताना मात्र नहीं उनका तार्थी बन के रहना भी जरूरी है. चाहे बुझा दे कोई दीपक सारे, राहा दिखाते जाएं, रात में तारे. है ना? तो चाहे कुछ भी सारे दीपक बुझ जाएं, लेकन अगर सद्गुरू हो, तुम्हारे साथ, तो तुम्हें किसी और की दीपक की जरूरत नहीं है. तो यह जो ज्ञान योग है, और यानि जो सांक योग है, जो अर्जुन मैंने तुझे बताया, आगे मैं तुझे बुध्ध योग की दश्टी से कुछ सुना रहा हूं, तु सुन, यदि तु इस कर्म के रहसे को जान जाएगा, अर्जुन, तु तेरे कर्म बंधन खुद जिवा खुद नस्ट हो जाएंगे, स्वता नस्ट हो जाएंगे, यहाँ पर देखिए जानने का जो है, गीता में कभी भी सद्गुरु भगवान ने कहा है, तो जानने पर कहा है, मानना तो कभी कहा ही नहीं है, मानना कोई धर्म नहीं सिखाता है, मानना अधर्म सिखाता है और जानना धर्म सिखाता है तो अगर आप ये जाने और अगर आप ये देखे कि आपके अंदर यार करता कोने कर कोन रहा है आपके अंदर आप क्या भोजन कोन कर रहा है आपके अंदर शेहन कोन कर रहा है आपके अंदर बातल आप कोन कर रहा है आपके अंदर चलना कोन कर रहा है आपके अंदर उटना बेटना कोन कर रहा है आपके अंदर बुद्धी का काम कोन कर रहा है अब अगर आप इस सरीर में और इस मन बुद्धी चित्त में करता को जानने के करता कोन है करने वाला कोन है और फिर अगर आप थोड़ी सी जाग रूपता अगर अपने अंदर पैदा करें थोड़ा से अवेरनेस अपने अंदर पैदा करें तभी तो मैं कहता हूँ कि it is the meditation of awareness यह मैं awareness का ध्यान है यह concentration वाला ध्यान नहीं है कुंडली में इस चक्र पे ध्यान करो उस चक्र पे ध्यान करो यह जान नहीं है यह है meditation of awareness तो अगर आपके अंदर थोड़ी सी awareness आजाए तो आप यह जान जाओगे क्या जान जाओगे कि करता भी जड़ है और जो कराने वाला है instrument है जो कराने के लिए प्रणित करता है वो भी जड़ है क्योंकि जिसे भी आप देख सकते हैं और जान सकते हैं वो सब जड़ होता है इंद्रियों के अंतरगत होता है आपको भूख क्यों लगती है आपको भूख इसलिए लगती है कि आपको एक निशिस समय में आपके stomach में enzyme create होते हैं और पाचन के रस निकलता है और वो आपकी stomach की मूख कोशा पर effect करता है और आपको पता लगता है brain को पता लगता है कि अब ये जो अपना enzyme है digestive juice है ये निकलने लगा है तो फिर brain कहता भी कुछ खाओ बताईए खाता कोन है करता कोन है करता है मूँ और हाथ भोजन को उठाते है उंगलियां और मूँ में डालते है करता है और कौन कराता है वो digestive जो juice है वो कराता है और कौन कराने का प्रेरित करता है stimulation कौन करता है वो brain करता है दिमाग करता है बताईए तीनों तो जड़े हैं भी आप मुर्दे में भी दिमाग होता है मुर्दे के अंदर भी दिमाग होता है तो मुर्दा जो है मुर्दा भी तो करता है यार ये बीच में स्काइपी पर कॉल आते हैं तो उससे बोलने की धारा तुकती तो मुर्दा भी तो मुर्दा को भी तो देखो मुर्दे के अंदर भी तो कुछ होता है मुर्दे के बाल बढ़ने लग जाए बढ़ते रहते हैं नाखून बढ़ते रहते हैं लोग तो करता तो जड़ है और करने वाला करता है और कराने वाला वो भी जड़ है यदि आप इस बात को अच्छे से जान लोगे मानोगे नहीं जान लोगे तो आप देख लोगे कि कर्म क्यों होते है और कर्म कोन कराता है और कर्म के फलों का भोगता कोन है अब ये कर्म के फल का भोगता कोन है ये आप देखो मैं तो हर बात आपको बताम गा नहीं थोड़ा सा संकेत मैंने दिया है क्योंकि ये तो practical knowledge है applied है तो आपको ये application इसकी करना पड़ेगी यदि आप करता और कराने वाले को और भोवने वाले को भोगता को और उसके जो करता पने के परिणाम गटित होते हैं वो कहां होते हैं और कोन उसको भोगता है यदि इसको आप जान ले यदि इन प्रश्णों में आप उतर जाएं उनके उत्रों को आप प्रयोगिकृप से, बुद्धी से हटकर देख लें, दर्शक बनकर आप ये तमाशा देख लें, माय का ये तमाशा, आप अगर दर्शक बनकर एक बार देख लें, तो भेया माय का ये जादू है ना आपके सामने खुल जाएगा, एकस्पोज 혁 ट्रिक नहीं होगी फिर वो बिल्कुल जसे कोई जानु कर रहता है वो सिकों को यूऊ-यू करदेता है और यूजिने कोई वस्तू अժनी बवहां वे रखे है spent की और निकाल के आपको बता दी ऐसे माया की जो ट्रिक है माया का जो ज़ादू है माया के कारण जो आप संसार में ब्रहमित हो रहे हो वो आपके सामने माया की पोल खुल जाती है माया की पोल खुल जाती है और फिर क्या होता है जैसे ही मया की पोल खुली और जैसे ही कर्मों का यहरह से आपने जान लिया तो आप उसी च्छन उसी वक्त कर्म बंधन से मुक्त हो जाते हैं तब भगवान कहते हैं कि प्रहास्यसी कर्म बंधन प्रहास्यसी कर्म के बंधन जो है मुक्त हो जाते हैं का तादपरी है कि उनका रास हो जाता है डिकंपोज हो जाते हैं डिके हो जाते हैं डिस आइपीयर हो जाते हैं जैसे ही आप ग्रिश मिरतु में अभी फ्रीज में से बर्फ की टे निकाल कर रख दें और थोड़ा सा भूल जाएं आप देखेंगे कि तीन चार मिट पांच अंदर आपके दिल्ली के टेंपरेचर में वो बर्फ पानी हो जाएगा आपको बर्फ ढूने ढूने नहीं मिलेगा ऐसे ये कर्म के बंधन आपके ढूने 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 नहीं मिलेंगे आपको आप मुक्ति की उस अवस्था में खड़े हो जाएंगे कि जहां पर कर्म के ब सूत्र है भगवान ने जो ये सूत्र गीता का और दूसरे अध्याय का 49 वा जो सूत्र है इस सूत्र को मैं एक बार फिर दोराना चाहता हूं आप समझ जाएं कि एशाम ते अभी हिदा सांखे बुद्धी योगे तु इमाम शुनू बुद्धया युक्त यथा पार्थ कर्मबंधन प्रहाश्यसी जहां पर वो बुद्धी युक्तता का जो शब्द प्रयोक किया है वो बुद्धी युक्तता का मतलब यह है कि आपके अंदर यदि extreme level of awareness यदि आ गया तो आपके जो कर्म भंदन है वो प्रहास यसी यदि सर्वथा नस्ट हो जाते हैं कैसे कि यदि तु कर्मों को भली भाति करेगा भली भाति करना यदि होश में करना भगवान बुध के पास एक भिक्षू आया भगवान ने कहा कि तुम जो भी करो होश में करो जाकर करो भिक्षू की नाग पर मक्षी बैठी थी उसने ऐसे करके मक्षी भगा दी उसने कहा रही मैंने तु ये बेहोशी से भगाई है तो मक्षी भग चुकी थी लेकिन उसने दूसरी बार ऐसे करके हाथ से होस हाथ घुमाया और भिक्षू बैठे ते तो एक दो कच्चे भिक्षू हसने लगे उनने बोले आपने इसा क्यों किया कि आपनी दुबारा हाथ घुमाया तो उन्होंने कहा कि भाई मैंने बेहोशी से हाथ घुमा दिया था मैंने ये जो हाथ था ये बेहोशी में घुमा दिया था मैं इस वकत अवरनेस में नहीं था जाग रुकता है मैं नहीं था मैं बेहोश था अब मैंने ये हाथ होश पूर्वक गुमाया है अब मैंने जो हाथ गुमाया है होश पूर्वक गुमाया है तो ऐसे जो तुम्हारा जीवन शिवो, ऐसे तुम्हारा जो जीवन है उसका प्रतेक कर्म यदि होश पूर्वक होने लगे तो होश पूर्वक किये गए कर्मों से, तुम इस कर्म बंधन को सर्वता नस्ट कर दोगे, इसलिए भगवान सद्गुरू की करपा से मैं आप सब लोगों को होश शिखाता हूं, तो मेडिटेशन आफ अवरनेस सिखाता हूं, मेडिटेशन आफ कंसेंट्रेशन नहीं सिखाता हूं, आपको किसी प्रकार की चीज को मान लो ऐसा नहीं कहता हूं, आप से कहता हूं आप जान लो, मैं जो कहता हूं उसको मानो मात, मैं जो कहता हूं उसको करके अपने अंदर ज इतना ही आज कहना उचीत होगा, कहने को तो भहुत अनन्त है, लेकिन अनन्त को आप अनन्त में खड़े होकर ही ज्ञान के वाद सुन लेना, अभी आप अनन्त की और आपको मैं धक्का दे रहा हूं, शब्द मात्र माध्य में, सद्गुरु भगवान की जै, स्वामी जी महराजी की जै, शिबो खम।